धारा 370 अब सिर्फ हिस्ट्री की किताबों में सीमित रह चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने भी इस बात पे मोहर लगा रही है कि धारा 370 जो थी वो एक डिस्क्रिमिनेटरी आर्टिकल था, जिस वजह से कई कम्युनिटीज को नुकसान उठा झेलना पड़ता था। 5 अगस्त 2019 को भारत के पार्लियामेंट ने ये डिसीजन लिया कि धारा 370 को हटा दिया गया, jammu kashmir को दो खित्तों में, दो यूनियन टेरिटरीज में विभाजित कर दिया गया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अब सरकार से ये कहा है कि आप jammu kashmir की स्टेटहुड रिस्टोर करें और जल्द से जल्द यहाँ पर असेंबली इलेक्शन करवाएं। 370 का कोई जिक्र नहीं है, 370 अब हिस्ट्री की बुक्स में सीमित रहा है। कश्मीरी पंडित कम्युनिटी की अगर बात करें, सबसे ज्यादा दुख झेलने वाली ये वो कम्युनिटी है जिसके लगभग 4 लाख के करीब लोगों को अपने घरों को छोड़ने पे मजबूर किया गया और जम्मू में अपने ही देश में शरणार्थियों की तरह रहना पड़ा। हिस्ट्री में एक सिर्फ यही एक एग्जाम्पल है कि अपने ही मुल्क में, अपने ही राज्य में अगर किसी को रेफ्यूजी की तरह रहना पड़ा, वो कश्मीरी पंडित हैं। ये आपके सामने आज कुछ कश्मीरी पंडित, अ, यूथ हैं जिन्होंने इस पूरे, अ, कश्मीर में जिस तरह के हालात बने हुए थे उसे देखा है, अपने घर बार को छोड़ के, अ, यहाँ जम्मू में आके बसे हैं। 370 के बारे में इनसे बात करते हैं, इनसे जानते हैं कि अब 370 तो हिस्ट्री की बुक्स में रह चुका है, ये कैसे देखते हैं उसे? सर, 370 डन एंड डस्टेड कैसे देखते हैं आप?
बीइंग ए कश्मीरी पंडित हम बोलेंगे कि जो तीन सौ सत्तर यह हिस्ट्री बन गया था। वैसे भी जब, ये जब jammu kashmir को जब एक्सेशन हुआ हिंदुस्तान के साथ, उस वक्त जो ये रखा गया था, टेम्परेरी रखा गया था, ज़रूरत तो थी नहीं उस वक्त।
सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कहा कि टेम्परेरी प्रोविजन था।
बिल्कुल बिल्कुल टेम्परेरी प्रोविजन था। आज पता चला सबको ये टेम्परेरी प्रोविजन था, क्योंकि कुछ लोगों ने बोला था ये सब कुछ हो सकता दुनिया में, मगर तीन सौ सत्तर जा नहीं सकता,
कुछ पॉलिटिशियंस ने यह भी कहा था कि 370 नहीं हटा पाएंगे, 370 हटाएंगे तो कोई तिरंगा उठाने वाला नहीं रहेगा।
नहीं होगा, खून की नदियां बहेंगी, तो सब कुछ सामने है, हम उसमें जाना नहीं चाहते। हर किसी की अपना अपना सोच है, वो सोच आज सामने सबके सामने आ गया है। किसकी वो उस पर क्या सियासत करते थे, क्या उनका ग्राउंड होता था, क्या उसके उनके माने होते थे, वो सबके सामने आज है। तो हम यही कहते बीइंग ए कश्मीर पर हमें कोई उसका जाने मतलब वो होने से कोई फर्क पड़ता नहीं था, क्योंकि हम हमें हर वक्त सफ़र ही उठाए हैं। चाहे उन्नीस सौ बहत्तर की बात है, जब शेख अब्दुल्ला ने ज़रा इस्लाहात लाया, एक कानून लाया जिसमें हमारी लैंड के दो हिस्से किए गए हैं और मुफ्त में हमारी ज़मीन चली गई है। उसके बाद जब छियासी में जब उस वक्त के जो पॉलिटिकल को पॉलिटिकल आदमी को बोला ये क्या कहते हैं, मेजॉरिटी और माइनॉरिटी में अक्सर होता है, ये छियासी की बात है। उन्हीं जो सीएम रहे हैं, उसके बाद होम मिनिस्टर रहे, ये उनके ज़बानी की बात है। उसके बाद जब नब्बे में किसी के पास वो छुपा नहीं है, जो हमारे हमारी कम्युनिटी के साथ हुआ है, जो डार्क नाइट अंधेरी रातें, वो हम कभी ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे, वो तो सदियों तक याद रहेगा। उस वक्त ये काम नहीं आया तो हमारे को इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। हाँ, अब पूरी उम्मीद है कि इससे जो एक कश्मीरी पंडित है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक फ़र्ज़ भी है, जो आज चौंतीस साल से दर दर की जो ठोकरें खा रहा है और कभी यहाँ तक कभी वहाँ है, उसमें हम अब उम्मीद रखते हैं कि हमारे लिए एक नए सवेरे का आगाज होगा।
सर, छियासी की बात हुई, 86 की, मंदिर तोड़े गए, कश्मीरी पंडितों को टारगेट किया गया। क्या आपको लगता था कि जो 1989 में जो एक्सोडस हुआ उसकी शुरुआत 86 में ही कर दी गई थी?
देखिए, 86 जो ये सारा शुरुआत हुई वो तो अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट से हो गई, जिसको मैं भी बिलोंग करता हूँ, और उन्होंने वहाँ से शुरुआत की तो 86 से ही ये हमारे देखने को मिल रहा था कि भाई ऐसे हालात पैदा होने वाले हैं कि इस कम्युनिटी को तो यहाँ से भागना ही पड़ेगा या इनको निकाला जाएगा, और वो 89-90 में प्रूव हुआ। लेकिन सवाल ये पैदा हुआ कि वो हालात पैदा क्यों हुए। वहाँ लोगों के अंदर जो मैं क्लियर आपको कुछ चीज़ें खुल के ज़रा बताने की कोशिश करूँगा। देखिए, कश्मीर में मेजॉरिटी कम्युनिटी को पॉलिटिकल के लोग जो उस टाइम से अभी तक भी चलते आ रहे, उन्होंने कभी उनको सच्चाई नहीं बताई कि देश हमारा है, जो कुछ मिलना है हिंदुस्तान से मिलना, और आप किसी चीज़ को सोचने की कोशिश ना करें। आजकल तो उन उन कंट्री से लोग भाग के आते हैं कि हम शरण ले ले अपने इंडिया में, क्योंकि यहाँ डेमोक्रेसी है, यहाँ एक रिलीजस की कदर करती है, यहाँ केवल सनातन धर्म को आगे नहीं बढ़ाने की कोशिश हो रही है। जो भी कोई रिलीजस है हम सबकी रेस्पेक्ट करते हैं। तो कश्मीर के लोगों के अंदर जो ये जहर की भावनाएं बनाई गई, दी गई, उस टाइम की सरकारें को इसका हिसाब किताब देना चाहिए और आज से भी हमें उनको लेना चाहिए। और उसके बाद पाकिस्तान ने एक रोल जो किया कि उन्होंने यहाँ से लोगों को लिया, वहाँ पे टेररिज्म में उनको ट्रेन करवाया, फिर अंदर आए, और उनके लिए जो सॉफ्ट टारगेट उस टाइम भी था वो, अ, इंडिया, क्योंकि
सर, एक बात की जा रही है कि 370 से कश्मीरी पंडितों ने बहुत सफर किया, कहां पर देखते हैं आप उसे?
देखिए, मैं आपको बताऊं तो तीन सौ सत्तर एक, अ, स्लोगन था। मैं तो पर्सनली इस बात से बहुत कम सहमत हूं कि, अ, इसके कुछ फायदे या नुकसान तो हम खैर आने वाले समय में देखेंगे, क्योंकि अभी जो तीन सौ सत्तर को आपने हटाया, मैं, मैं बताऊं सर, मैं, मैं सर, मैं सर बताऊं, देखिए अभी कंपैरिजन करना मुझे लग रहा है ये टाइम ठीक नहीं है कंपैरिजन करने के लिए, क्योंकि जो गया तो उससे मिला कुछ भी नहीं है।
नहीं, बट बीजेपी का एक स्टैंड था कि 370 की वजह से डेवलपमेंट नहीं हो रही थी।
मैं अपनी कम्युनिटी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अपने मुसलमान भाइयों से बहनों से बातें करता हूं, उनको भी इसका कोई फायदा नहीं था। लेकिन ये एक स्लोगन, इसको इतना हाइप दी गई थी पॉलिटिकली, पॉलिटिक, पॉलिटिकली अपने पार्टी को आगे लेने के लिए इसको हाइप दी गई थी। अब इसका कंपैरिजन बनाना है, कंपैरिजन बनाना है कि वहां पे डेवलपमेंट नहीं थी, वहां पे जॉब्स नहीं थे, वहां इकोनॉमिकली हम, हमें भागना पड़ता था, यहाँ के कुछ एवेन्यूज नहीं थे। अगर धारा तीन सौ सत्तर हटी, उससे केवल हालात आपको अब ठीक नहीं करने हैं कंपैरिजन बनाने के लिए, वो तो हो रहा है। अब इसको कंपैरिजन में आपने क्या करना है, जो चीजें जे एंड के में नहीं थी, जे एंड के लोग बाहर क्यों भागते हैं, कश्मीरी पंडित जब निकल के आया सब लोग जम्मू पहले आए, लेकिन जम्मू से भी हमें पलायन करना पड़ा दिल्ली, अमेरिका या अलग-अलग देश के या विदेश के कोनों में। उसका रीजन था कि जम्मू में भी इस किस्म के कुछ एवेन्यूज नहीं थे जहां हम कर लेते। आज भी हमारे बच्चे इंजीनियरिंग करके आते हैं, फिर से उनको दिल्ली महाराष्ट्र भागना पड़ता है।
ये चीजें अगर हम यहाँ क्रिएट करें, अब आपके पास, भारतीय जनता पार्टी के पास, नरेंद्र मोदी जी के पास, जिसको एक बहुमत भी है, लोगों का सपोर्ट भी है और कॉन्फिडेंस भी है और एक will power वाले लीडर है, अब आपके पास आने वाले पांच साल के बाद ये एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए कि कश्मीर एज it is है। कश्मीर में ड्रास्टिकली चेंजेस होनी चाहिए, उसके लिए कश्मीरी पंडित आपको सपोर्ट करेगा।
सर, कश्मीर में ड्रास्टिक चेंज होने चाहिए, धारा तीन सौ सत्तर, self rule, autonomy, achievable nationhood, ये सब स्लोगन्स थे। अब क्या देख रहे हैं आप?
मैं ये समझता हूं कि हिस्ट्री विटनेस है। आपने मुझे बोला हिंदी में बात करने के लिए, तवारीख गवाह है कि कश्मीरी पंडित जो है, only Kashmiri Pandit is having the capacity and capability to dilute hard line in Kashmir valley. बरसर इकदार जो सरकार है सेंटर में, मरकज में, उनको पूरे अपने ऐवानों में बात करनी चाहिए कि ये कश्मीरी पंडित जिसको आप नजरअंदाज कर रहे हो, ऐसी भूल मत करिए। हम रिकंसिलेशन में विश्वास करते हैं। कुछ यूथ है जो रिकंसिलेशन पे उन्होंने काम किया हुआ है, एम्प्लॉयमेंट के जरिए काम किया। उन्होंने मेजॉरिटी कम्युनिटी बार बार दोहराया कि हमारे पास एक ही चारा है, अगर मेजॉरिटी कम्युनिटी के साथ रिकंसिलेशन करेंगे तो कश्मीर जो है ये भी तवारीख है। उसी रिकंसिलेशन की वजह से जो साथ साथ माइग्रेशनों की बात हो रही है, ये भी तवारीख गवाह है कि अगर आज कश्मीर हिंदुस्तान के साथ जुड़ा हुआ है, ये सिर्फ कश्मीरी पंडित की बदौलत है।
कश्मीर अगर हिंदुस्तान के साथ जुड़ा हुआ है, कश्मीरी पंडितों की बदौलत है, ये इनका कहना है। लेकिन आप सफ़र हैं, जिन्होंने विक्टिम हैं टेररिज्म के, आपके फादर, आपने जैसे भी बताया कि आपके फादर साहब को मार दिया गया था, आप इस पूरी चीज़ को किस तरह देखते हैं?
सर, इन्होंने जो बात की है वो सही है, क्योंकि जो नेशनलिस्ट हिंदू कश्मीर में रह रहा था उसकी वजह से कश्मीर इंडिया के साथ इंटीग्रेटेड था, भले ही तीन सौ सत्तर था उस टाइम, बट जैसे ही कश्मीरी पंडित बाहर निकला तो इतना टेररिज्म का हैवक वहाँ पे हो गया, क्योंकि वहाँ पे उनकी जो पॉलिसी है वो हजार साल से चल रही है कि कैलिफेट करना है। तो Kashmir is one of that territory <clears throat> जिसको बहुत मुश्किल से वो कॉन्कर कर पाए हजार साल में, कोई ज्यादा कॉन्कर नहीं कर पाए। कश्मीरी पंडित एक नेशनलिस्ट फ्लैग लेके वहां पे खड़ा होता था। हमारी, हमारे यहाँ रहने से कश्मीरी पंडित, सिख, वो जो नेशनलिस्ट फ्लैग उठाते थे उससे वो इंटीग्रेशन होता था इंडिया का, वहां पे लगता था। तो उस हिसाब से तो वो सही बात कर रहे हैं कि हम नेशनलिस्ट हिंदू वहां पे थे तो इसीलिए कश्मीर का वजूद था।
मतलब इंडिया के साथ जुड़ा हुआ था। तीन सौ स्तर सर एक स्लोगन था उनके लिए, उनके लिए ये एक पॉलिटिकल एक, एक पॉन था जो वो घुमाते थे अपने बेनिफिट्स के लिए। कुछ फैमिली जो पॉलिटिकल फैमिलीज थी उनने सिर्फ अपने बेनिफिट्स के लिए और लोगों को वहाँ बेवकूफ़ बनाया, जो मेजोरिटी है उनको भी सबको बेवकूफ़ ही बनाया वहाँ पे, जबकि वैसा था नहीं। आज सुप्रीम कोर्ट में जैसे मैंने बताया कि सॉवरेनिटी थी नहीं कभी, जैसे ही उन्हें वो ये मिलाप हुआ इंडिया और कश्मीर का तो वो ख़त्म हो गया उधर ही। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने सुपरसीड किया उनके कॉन्स्टिट्यूशन, अलग फ्लैग था ही नहीं कभी, कोई वजूद नहीं। आज वो पूरा क्लियर हो गया है। तो वो हिसाब से मेरे को लगता है कि आज की गवर्नमेंट को, जैसे इन्होंने राम साहब ने भी कहा कि मेजॉरिटी है, पावर है, स्ट्रेंथ है, विल पावर है। आज के यूथ को, जो कश्मीर बहुत, जे एंड के बहुत ही एक छोटा टेरिटरी है, तो वहां पे पॉपुलेशन बहुत कम है as compare to any other state if you see. हमारे यूथ को क्यों बाहर जाना चाहिए? यहाँ पे इंस्टीट्यूट्स बनने चाहिए, प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स। मैं गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, गवर्नमेंट अपना काम करते रहेगी। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स, इंडस्ट्रीज आनी चाहिए, हमारे यूथ यहीं पे काम करना चाहिए। क्यों दिल्ली जाएंगे? IT industries नहीं यहाँ पे सेटअप हो सकती है। Climatically we are at a far better position as compare to most of the states. आप चेन्नई में जाइए या यहाँ जाइए, तो यहाँ पे ज़्यादा वो चीज़ है और रिसोर्सफुल है और इंटेलेक्ट है ज़्यादा। एक Kashmiri community, I am not talking about Hindu, I am talking about everybody, intellect में भी सुपीरियर माने जाते हैं हम लोग, तो वो भी हमारे पास ज़्यादा है। तो यहाँ पे आप डेवलपमेंट कीजिए, यूथ को यहीं जॉब दीजिए, हमको बाहर नहीं जाना। इंस्टीट्यूट्स, एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स क्रिएट कीजिए जहाँ पे बारहवीं के बाद यूथ यहीं पढ़े, इंजीनियरिंग कॉलेज अच्छे आए, सब आए। तो वैसे अभी उसके लिए कोई एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए अब, क्योंकि अब सब खुला मैदान है।
लगभग 6000 के करीब कश्मीरी पंडित हैं जो प्राइम मिनिस्टर रिहेबिलिटेशन पैकेज में कश्मीर घाटी के अलग अलग इलाकों में काम कर रहे हैं। उनकी लाइफ कैसी है? क्योंकि आए दिन हमने देखा जब कभी टेरर अटैक होता है तो वो सारे यहाँ आ जाते हैं। उनकी लाइफ, आप उनको रिप्रेजेंट कई बार कर चुके हैं, उनकी लाइफ कैसी है कश्मीर घाटी में?
देखो, जो तेरह साल पीछे है, तेरह साल से मैं लगातार कश्मीर में जॉब कर रहा हूँ और इन तेरह सालों में अपने जो कहीं कहीं हमें लगा कि इनजस्टिस हुआ है और हमें डिमांड करनी चाहिए थी, हमने प्रोटेस्ट्स किए। उन प्रोटेस्ट्स का मैं पार्ट रहा हूँ, चाहे वो 2013 का है, चाहे वो 2016 का है या 2022 का है। अगर हमें लग रहा है कि कहीं ना कहीं कि जो कश्मीर पंडित एम्प्लॉय कश्मीर में कर रहा है, मैं यहाँ एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जब ये बात होती है कि 6000 कश्मीरी पंडितों को कश्मीर में जॉब्स मिले हैं, इसको यहाँ करेक्ट करने की ज़रूरत है।
उसमें और भी कम्युनिटीज को जॉब्स मिले हैं, इसलिए एंटायरली 6000 कश्मीरी पंडितों को नहीं मिला। इस जॉब पैकेज के पीछे क्या था? देखो, ये जो जॉब पैकेज है, जब हम इकोनॉमिकली हमें एक बहुत सेटबैक लगा था और उस समय की गवर्नमेंट जो सेंटर में थी और स्टेट में थी, उन्होंने हमें एक्सप्लॉइट कर दिया। उनने समझा उस समय, क्योंकि ये जो जॉब पैकेज है, अगर उन ये उनको देखना था कि अगर इकोनॉमिकली इनको नुकसान पहुंचे, इकोनॉमिकली ये मार्जिनलाइज्ड हुए थे, तो वो उस जॉब पैकेज को जम्मू में भी दे सकते थे अगर वो चाहते थे कि हमको अपलिफ्ट करना इस कम्युनिटी को इकोनॉमिकली। उन्होंने ऐसा नहीं किया। उनका मंशा था कि इनको किस तरह कश्मीर में पहुंचाए और बहरहाल हम वहां गए, हमने गवर्नमेंट की जो भी कंडीशंस और टर्म्स हैं उनको हमने उस समय एक्सेप्ट नहीं किया, मगर ये मजबूरी थी क्योंकि वहां कश्मीर से भागना, वहां से भगाना हमको, फिर यहाँ सर्वाइवल करना, ये आज ही मैं कहता हूँ, आज चौंतीस साल हो गए, थर्टी थ्री ईयर से ज़्यादा, आज भी हम कहीं सेटल नहीं हुए, आज भी हमारी परेशानियां जो हैं कश्मीरी पंडितों के ऊपर हैं। अब ये जो जॉब पैकेज का आपने पर्टिकुलरली बात की है कश्मीर में, मैं विटनेस हूँ इस जॉब पैकेज का। इस जॉब पैकेज को फिर से एक बार रिलुक करने की जरूरत है। जिस तरह ये जॉब पैकेज वहां पहुंचाया गया है, मैं चाहता हूं कि जो कश्मीरी पंडित पिछले तेरह साल से इस जॉब पैकेज में, उस एम्प्लॉय से पूछना चाहिए आपको। देखो क्या होता है कि आप पर्टिकुलरली कुछ लोग जो हैं उनसे आप नहीं पूछ सकते हैं। आपको हर एक कश्मीरी पंडित जो वैली में काम करता है पीएम पैकेज के अंडर, आपको उसके दिल की जो बात है उसको आपको सुननी चाहिए, उस पर वर्कआउट करना चाहिए, आखिर वो चाहता है क्या है। अगर वो सही मायने में अपने, मैं एक और क्वेश्चन का आपको आंसर देना चाहता हूं जो आपने मेरे साथी से पूछा था कि तीन सौ सत्तर के बारे में, जो आपने पूछा था कि कश्मीरी पंडितों को, मैं यहां पर यह बात जरूर कहना चाहता हूं। देखो जो तीन सौ सत्तर है ना, इससे जरूर इंपैक्ट हुआ था कश्मीरी पंडित कम्युनिटी का। कश्मीरी पंडित अगर आप देखेंगे, मैंने कहा कि पहले भी मैंने कहा कि पॉलिटिकली मार्जिनलाइज्ड हुए थे, हमें नहीं मिला था पॉलिटिकल शेयर। अब अब जॉब शेयर की भी बात, अब आप टॉप इंस्टीट्यूशन देंगे कश्मीर की, मैं एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन की बात करूंगा, कश्मीर यूनिवर्सिटी की मैं बात करूंगा। Last vice chancellor doctor J N Ban 1967 1969, दो साल का पीरियड, उसके बाद कोई कश्मीर यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर नहीं बना है कश्मीरी पंडित। क्या कश्मीरी पंडितों का कंट्रीब्यूशन वहां नहीं था? मैं स्कॉस्ट कश्मीर की बात करता हूं, मैं जानना चाहता हूं कितने कश्मीरी पंडितों को आपने वीसी वहां का बनाया। मैं जे एंड के बैंक की बात करता हूं, मैं जानना कितने टॉप पोस्ट पर कश्मीरी पंडितों को आपने वहां पर रखा है। इसलिए कश्मीरी पंडितों के साथ एक बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी कश्मीर से हुई। देखो सेपरेटिज्म तीन सौ सत्तर ने किस चीज को जन्म दिया? इसने सेपरेटिज्म को जन्म दिया, इसने फंडामेंटलिज्म को जन्म दिया, और उसका शिकार जो डायरेक्टली उसका इंपैक्ट जो हुआ वो कश्मीरी पंडित उसकी जद में आया।
सर, बहुत वैलिड पॉइंट इन्होंने उठाया है कि कश्मीरी पंडित्स को कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं दी गई। कश्मीर यूनिवर्सिटी के vice chancellor Kashmiri Pandit last sixties में थे, स्कॉस्ट के नहीं हैं, कई इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे वहां पर Kashmiri Pandit, I don't remember कोई चीफ।
सिक्किम की मैं बात कर रहा हूँ, सिक्किम की मैं बात कर रहा हूँ, कितने प्रिंसिपल आपने कश्मीरी पंडित को बनाया, इसका क्या मतलब है कश्मीरी पंडित? आप मैं एक और बात यहाँ पर देखना चाहता हूँ, बड़ा इंपॉर्टेंट है मुझे।
देखो, मैं कश्मीर को बड़ी माइन्यूटली देखता हूँ चीजों को। कश्मीर यूनिवर्सिटी के चार गेट्स हैं बड़े इंपॉर्टेंट, आप जरा देखिए उन चार गेट्स के नाम कितने के ऊपर हैं। क्या कश्मीरी पंडित कोई इंटेलेक्चुअल नहीं है? क्या कश्मीरी कोई सूफी सेंट नहीं है? कश्मीरी पंडित आपने बिल्कुल ही उनको दरकिनार। तीन सौ सत्तर को ध्वस्त करना कश्मीरी पंडित के लिए एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन है, historical decision taken by the government of India. और ये जो कश्मीरी पंडित के साथ हो रही थी, मुझे लगता है कि उसमें अब बड़ी ड्रास्टिक जो चेंज है वो आएगी। अब देखिए जिस तरह सरकार ने, अब रिसेंटली मैं जाता हूं कि सरकार ने जो किलिंग्स हुई हैं, कुछ केसेस रिओपन किए हैं। देखो कश्मीरी पंडितों को मारना ये मामूली बात थोड़ी है। जस्टिस आज तक जो है वो नहीं मिला है, लेकिन मुझे लगता है जस्टिस मिलेगा। क्यों? उसका एक बड़ी बात थी, जहां एक साथी ने मेरी नाइनटीन एटी सिक्स की बात की है। नाइनटीन एटी सिक्स में जब जो भी कम्युनल टेंशन साउथ कश्मीर में हुआ, उस समय कश्मीरी पंडित जम्मू भाग कर आए। उस समय कश्मीरी पंडितों ने सेंटर को लिखा कि यहाँ इस तरह की बातें हो रही हैं, हमें लग रहा है कि आने वाले जो समय है वो हमारे लिए ठीक नहीं होगा। सेंटर ने इंटरवेंशन इसलिए नहीं किया क्योंकि सेंटर का फुली ज्यूरिडिक्शन जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर नहीं था। लेकिन अब पूरा कमांड जो है सेंटर की जम्मू कश्मीर के ऊपर है। बहुत चीजें जो है वो ठीक हुई है। हमें उम्मीद है, वी आर ऑप्टिमिस्टिक कि जो मोदी लेड गवर्नमेंट है जो सेंटर में है, बहुत ही चीजें चेंज हो जाएंगी। कश्मीरी पंडितों को जो न्याय है, ये न्याय सिर्फ पैंतीस साल से नहीं है, ये फोर्टी सेवन के बाद जो भी कश्मीर पंडितों के साथ इनजस्टिस हुआ है वो इनजस्टिस जो है वो खत्म होगा। लैंड टू टिलर एक्ट, जहां मेरे साथी ने एक और बात की है, उसमें मेजर पोर्शन जो लैंड जो है ना वो कश्मीरी पंडितों से छीना गया है। उनको कभी पूछा आपने? आपने कश्मीरी पंडितों जो भी मेजर डिसीजन, कश्मीर की मैं बात करता हूं, मैं जम्मू की बात नहीं करता हूं, कश्मीर में जब भी कोई मेजर डिसीजन होता था आपने कभी कश्मीरी पंडित को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया। मैं ये बात यहां जरूर कहना चाहता हूं कि जम्मू के लोगों का काफी थैंकफुल है कि जब हम जम्मू में आए, अगर हमने अपने टैलेंट है वो हमने यहां दिखाया। दो वाइस चांसलर जम्मू यूनिवर्सिटी के कश्मीरी पंडित बन गए, very thankful to the people of Jammu and Kashmir. और यहाँ सेंट्रल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर कश्मीरी पंडित बने, मगर कश्मीर में वो नहीं बने।
सर, बड़े वैलिड पॉइंट ये रेज कर रहे हैं। कश्मीर में कश्मीरी पंडितों को बिल्कुल साफ कर दिया गया, उनकी हिस्ट्री को मिटा दिया गया, मंदिर जला दिए गए। इवन जो सक्सेसिव पुरानी गवर्नमेंट्स थी, टोटल जैसे उन्होंने कहा कि कश्मीर यूनिवर्सिटी के गेट्स पे किसी कश्मीरी स्कॉलर का नाम नहीं है, इसे आप कैसे देखते हैं?
ये पॉलिसी ऐसी थी उस वक्त कि किस तरह इस कश्मीरी पंडित को और कमजोर किया जाएगा। अगर गवर्नमेंट की मंशा या उस वक्त जो भी सेंट्रल स्टेटमेंट था, तो जो जो रिटायर होता था उसकी जगह उसको लगाते ताकि उनको एक, एक हिस्सा रहता था। एट ए टाइम सेक्रेटरीट की बात मैं करता हूं, जब एक वक्त दस हजार मुलाजिम के आसपास कश्मीरी पंडित थे, आज आप देखिए सब रिटायर हो गए, किसी ने कोई शेयर नहीं दिया। एम्प्लॉयमेंट जब स्टार्ट हुई नब्बे के बाद, उस वक्त से पीएम पैकेज तक मुझे नहीं लग रहा हमें zero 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 point one percent भी कहीं हमें शेयर मिला है। ये सब कसूर है उस वक्त जितनी भी गवर्नमेंट आई, क्योंकि पहली गवर्नमेंट उसके बाद नाइन्टी सिक्स में आई है, जो टोटली किस हिसाब से बनी वो गवर्नमेंट, किस तरह बनाई गई वो रात को गवर्नमेंट, और क्या उस गवर्नमेंट ने किया आज तक, उन्होंने सारा अपने लिए किया। कश्मीरी पंडित को हर वक्त दरकिनार किया गया है। आज अगर मंशा इन जो पॉलिटिकल पार्टी अपोजिशन में है, जिस तरह बीजेपी ने उनको गला पकड़ के हमारे मजबूरन ये जो फ्लैट्स बने हैं जगती के हैं, तो एक पार्लियामेंट कमेटी आई। अगर आज अपोजिशन में गट्स होते तो हमारे लिए बाहर आज अपोजिशन में वो गट्स नहीं है।
सर, 86 की बात की गई, इन्होंने जैसे सप्रू साहब ने बहुत विस्तार से समझाया कि 86 में कश्मीरी पंडितों पे अटैक हुए, मंदिर जलाए गए, घर घर से उन्हें निकाला गया, लेकिन सेंटर तब इंटरवीन नहीं कर सका क्योंकि सेंटर के पास ये एक्सक्यूज था कि 370 की वजह से हम डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं हो सकते। तो कहीं ना कहीं अब वो जो रोड ब्लॉक था वो हट गया है। क्या कश्मीरी पंडित अब अपने आप को सेफ महसूस करेगा?
मैं इसका जवाब नहीं दे सकता हूँ। मैं आपको एक बता, एक चीज़ बात बताऊँ, नहीं मैं बता दूंगा आपको, लेकिन खुल के बात करना मुझे मतलब एटमॉस्फेयर कुछ ऐसा है, नहीं कह सकता हूँ।
जी जी
देखिए देखिए देखिए, मैं मैं I I I just complete it. आप हम कश्मीरी पंडित के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं। जब 86 हुआ, मैं आपको एक एक छोटी सी एग्जांपल से समझा दूंगा। आप मेरे को बताइए, biggest democracy of the world claim कर रही है गवर्नमेंट, छोटी सी मिनिस्क्यूल कम्युनिटी है, छोटी सी, they failed to rehabilitate this small community. कहीं ना कहीं ईमानदारी से बात कर रहा हूं, कहीं ना कहीं कॉन्स्पायरेसी है। ये जो स्टेबिलिटी jammu kashmir को की हटाना, पाकिस्तान कह रहा है गिलगित बल्तिस्तान, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, वो शाहरग है हमारी। कश्मीरी पंडित ने कहा है, डंके की चोट पे कहा है कि शाहरग अगर है Kashmir along with Baltistan and Pakistan occupied Kashmir, वो हिंदुस्तान की है। लेकिन उसके एवज में मुझे कोई सरकार बताए हमें मिला क्या, ये बताइए मुझे। ए, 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 मैं, मैंने फिनिश नहीं किया, मैंने फिनिश नहीं किया।
जी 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 बताएं।
आपने पहले ही बोला कि आपने जो बताना है आप बताइए।
हाँ प्लीज प्लीज।
मेरी उम्र जब हम निकले थे उधर कश्मीर से, मेरी उम्र थी 21 साल। आज I am I have landed in fifty six year of my life. ये ह्यूमन राइट वायलेशन नहीं है? अगर 10 साल पहले ह्यूमन राइट वायलेशन उन सरकारों ने की जो बरसर इकदार थी उस दिन, मुझे बताइए 10 साल से ह्यूमन राइट वायलेशन नहीं हो रही है क्या? हमारे लिए बताइए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया? डिस्पाइट द फैक्ट, ये मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं, हिंदुस्तान को जो आज की डेट में प्रधानमंत्री मिला है, ये हमारी किस्मत से मिला है। हमारी किस्मत है, डेढ़ करोड़ हिंदुस्तान वासियों की किस्मत है कि नरेंद्र मोदी साहब प्रधानमंत्री मिले हैं and he is taking India to heights. But question is what he did for Kashmiri Pandits.
Sir एक brief time, sir time, time की कमी है sir, टाइम की कमी।
एक मैं I'll finish sir, I'll finish sir. उनको जब प्रधानमंत्री साहब ने जब कुर्सी संभाली, मैं उनको याद दिलाना चाहता हूं, उनकी जो दस्तारबंदी की थी वो कश्मीरी पंडित ने फेरन पहना के और दस्तार लगा के, कश्मीरी पंडित का दस्तार पहन के किया था। और लास्ट बात से मैं खत्म करूंगा अपनी बात को। मैं अपनी जो त्रासदी है मेरी, जो तैंतीस साल की त्रासदी है मेरी, इसको आप जो आपके पोलराइज करते हो इस सिचुएशन को मत करिए। मैंने इस पे एक किताब लिखी हुई है, मैं अपनी किताब को प्रमोट नहीं कर रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं। मैंने एक किताब लिखी है साइलेंट क्राइज। मैं हर कश्मीरी पंडित को इस्तिदा करूंगा कि मेहरबानी करके मेरी किताब पढ़िए, और सरकार को भी कहूंगा और आपको भी कहूंगा कि वो किताब पढ़िए और, और, और आप देख, देखिए कि हमारे साथ क्या हुआ है। अदरवाइज जो मनफी असरात कश्मीरी पंडितों पे हुए हैं इन तैंतीस सालों में, वो कंटिन्यू रहेंगे। इसे बगैर भी आप कितने article 370 हटाओ, जब तक लर्निंग सेंटर्स कश्मीर में ठीक नहीं होंगे तब तक article 370 जो है वो किताबों से हटेगा, वहां से दिलों से तीन सौ सत्तर हटाने की जरूरत है।
सर आपसे ब्रीफ में जानना चाहूंगा वे फॉरवर्ड क्या है?
हाँ, मैं अक्सर वे फॉरवर्ड की बात करता हूँ, कई लोगों को मेरी बात से कंट्रोवर्सी लगती है या उनको सेटिस्फेक्शन नहीं होती है। मैं भी रात के अंधेरे में निकाला हूँ, मेरे ब्रदर को भी ले गए, मेरे फादर को भी ले गए, हमारे साथ भी बड़ी त्रासदी हुई। लेकिन मैं जब भी आज की डेट में आप two thousand two zero two three में बात करते हैं, मैं ऑलवेज वे फॉरवर्ड की बात करता हूँ। वे फॉरवर्ड की बात पे ही हमें, क्योंकि जो अभी हमें बाकी साथियों ने गिनवाए हमारे साथ क्या-क्या अत्याचार हुए, अगर ये सब अत्याचार नहीं होते तो फिर हम अपनी धरती पे होते। तो ऑब्वियसली जब आपको अपनी धरती से खदेड़ा गया तो आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि वहां हमारे फोटो लगेंगे, वहां हम, वहां हमें वहां वाइस चांसलर है, बाकी चीजें बनाएंगे। That is not possible. Way forward में हमें दो तीन चीजों का ख्याल रखना पड़ेगा। एक बात कि हाँ, एक बात कि कश्मीर की मेजॉरिटी कम्युनिटी को कॉन्फिडेंस में लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको उनके साथ उठना बैठना रहना, आप इस बात से हट नहीं सकते हैं।
सर थोड़ा ब्रीफ रहिए।
दूसरी बात, जो भारत सरकार की जिम्मेदारी है कश्मीर के लिए और कश्मीरी पंडितों को वापस बसाने के लिए, उसमें कश्मीरी पंडित ने, देखिए जब आप धरती पे वापस जाएंगे ना, मुझे बहुत लोग कहते हैं भाई वहां है ये, मैंने अभी आपको यही कहा कि I am I am the important component of PM package जो आज की डेट में कश्मीर में सर्व कर रहे हैं, ये रुबन जी मेरे साथी और बाकी, I had been a very important component in them.
Pivotal, not only important, you are pivotal.
That time of government I had a series of discussion with Bharat सरकार।
और मैंने उस टाइम क्या किया, मुझे भी पता कई सारी कमियां तब भी थी जो हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते थे। मुझे पता हमें एक्सप्लॉइट किया गया, मुझे पता हमारी मजबूरियों का फायदा उठाने के लिए हमें भेजा गया। लेकिन जो कश्मीर जाएगा ना, दिल से कश्मीर को चाहेगा, अगर उसको लोग एक्सप्लॉइट भी करेंगे, he is ready to exploit me because by larger interest उसको मिल रहा है का-, कश्मीर की जमीन को वापस लेने के लिए। आज आप मेरे वेरीनाग में आइए, मैंने परसों जाके मुसलमानों के सपोर्ट से कम से कम 60 कनाल जमीन को वापस लाया, मंदिर के अहाते को बंद करके दिया, उसमें मेरे लोकल लोगों का सपोर्ट मिला। तो when you are again going to live in Kashmir valley, you can not run away from the majority community and the people who are at your nearest and dears. और भारत सरकार की क्या जिम्मेदारी? भारत सरकार की जिम्मेदारी है कि पॉलिटिकली एम्पावर करिए, जो उन्होंने अभी किया। लेकिन पॉलिटिकल एम्पावरमेंट कभी भी पिक एंड चूज पॉलिसी से नहीं होती है। आपको जो मन होगा कल आप उस उठ-, उसको उठा के लेंगे। अब हर कोई दावा करता है कश्मीरी पंडितों के ठेकेदार बने हैं। आज आप अमेरिका से लेके कश्मीर वैली तक बहेंगे, जिसको आप बोलेंगे वो कहेगा कश्मीरी पंडितों के लिए खून मैंने दिया। अगर कश्मीरी पंडितों के लिए खून दिया, मार्केट में आइए, आप सामने निकलिए, आप वोट के लिए मांगिए, कश्मीरी पंडित को वोट करने दे दीजिए। अगर आपने काम किया होगा आपको वो जिता के दे देंगे। तो मेरी गुजारिश रहेगी नरेंद्र मोदी जी से कि आपने बहुत बड़ा एहसान किया पॉलिटिकली हमें एम्पावर करके, ताकि हम भी लोअर और अपर हाउस में अपनी बात रखें। उसको डेमोक्रेटिक प्रोसेस में चेंज करने के लिए या आप दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज वहां पे रिजर्व कर लिए ताकि हर कोई फाइट करेगा इलेक्शन और कश्मीर की मेजॉरिटी कम्युनिटी भी वोट करेगा, या इंटरनली कम्युनिटी इलेक्शन हो, जैसे गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की एक मान्यता होती है, जैसे औकाफ बोर्ड की एक मान्यता होती है। पंडितों में ऐसा क्यों नहीं है? हमारे मंदिर भी हैं, हमारा हर को, हमारा औकाफ बोर्ड ही बनाए, इवन रिलीजियस बनाए, लेकिन जो वहां से कश्मीरी पंडित से चुन के आएगा खाली वही हमारा रिप्रेजेंटेटिव है, बाकी हमारा कोई रिप्रेजेंटेटिव ना कभी एक्सेप्ट था और ना आगे रहेगा।
मेजॉरिटी कम्युनिटी को कॉन्फिडेंस में लेना है और अगर कश्मीरी पंडितों को कश्मीर में सेटल करना है तो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट होनी चाहिए। आप क्या कहेंगे?
सर, मैं दोनों पॉइंट्स पे एग्री करता हूँ, क्योंकि <clears throat> आपको रहना वहाँ पे है, व्हेन यू गो देयर, आप वहाँ पे जाएंगे रहेंगे, तो उनके जो अभी तक जो लाइज फैलाए गए हैं उधर, वो बस्ट करना बहुत ज़रूरी है। उनको कॉन्फिडेंस में लाना है, मेन स्ट्रीम में लाना है, सबको मेन स्ट्रीम में लाना है। और सेकंड पॉइंट जो आपने बोला पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, सर वो हमने लैक इतने 32 साल से भी या 70 साल से भी इसलिए किया क्योंकि हमारी पॉलिटिकल वॉइस है ही नहीं कोई। जो इन्होंने भी कहा अगर हमको 2 सीटें मिलने वाली है तो वो पैराशूट के जरिए नहीं होनी चाहिए, इलेक्शन होने चाहिए proper. We are educated community, we know where to vote, how to vote. Election होनी चाहिए जो उसमें से 2 रिप्रेजेंटेटिव निकलेंगे, शान से वो, वो लोअर हाउस अपर हाउस में जाएंगे और हमको रिप्रेजेंट करेंगे, हमारी वॉइस बनेंगे। बट ऐसा कोई मतलब गवर्नमेंट ही डिसाइड करे वैसा नहीं होना चाहिए। इलेक्शन होने चाहिए और हमको वहाँ पे लोगों के साथ रहना चाहिए और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये इनिशिएटिव्स लेना चाहिए कि जितने भी मिथ्स जो अभी तक थे, जो वो कर भी रही है बहुत तरीकों में, तो उनको वहाँ पे गाइडलाइंस बना के रिप्रेजेंटेटिव्स रख के वो सब मिथ्स को बस्ट करना चाहिए, जो आज के कोर्ट ऑर्डर में बहुत सारे हो गए हैं उसमें, जिसमें सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि पिटिशनर बहुत सारे थे और उधर के ही थे, तो 31 पिटिशनर्स तो वहां के ही थे।
तो इन वन वॉइस हम कह सकते हैं कि कश्मीरी पंडित ये चाहते हैं कि एक लार्जर कंसेंसस बने, सारी कम्युनिटी को कॉन्फिडेंस में लिया जाए, मेजॉरिटी कम्युनिटी जो कश्मीर की है उनके साथ भी सलाह मशवरा किया जाए, कॉन्फिडेंस में लिया जाए, उसके बाद सारे कश्मीरी पंडित वहां जाके सेटल होने को तैयार हैं। जो
देखिए, मेजॉरिटी कम्युनिटी मस्ट है, क्योंकि उनके बगैर तो बात नहीं बनी, क्योंकि रहना उनके साथ है,
बिल्कुल जाएंगे।
आप, आप
उठना बैठना हर कोई सवेरे से शाम तक उनके साथ है। जब आज भी हम जाते हैं, ये जाता, मैं, हमारी फैमिली जाती है, अगर हम यहाँ होते हमारी वो, वो हमसे ज़्यादा केयर मेरी माँ, माँ का करते हैं। कुछ चीज़ें बोलनी नहीं चाहिए जो हकीकत में ग्राउंड पर है, अगर हम वो चीज़ें बोलेंगे वो गलत, वो गलत बात है। मगर जब तक कि उस कम्युनिटी को, क्योंकि फर्क बहुत पड़ा है, सारे एक जैसे ही नहीं थे, और जिस तरह अगवा कर, किया था ना उन पॉलिटिकल पार्टियों ने किया था अगवा, कभी ह-, हरी, वो, वो कागज निकाल, हरिया वो का रुमाल निकालते थे और पाकिस्तानी नून इस जेब से निकालते थे, मतलब सेंटर को भी हाईजैक करते थे तो इसको वहां के लोगों को भी हाईजैक करते थे।
मैं सिर्फ आप ये कहना चाहेंगे जो डिफरेंस पैदा किए पॉलिटिशियंस ने किए,
तो अच्छा, मैं वही तो कह रहा हूं, जब राजीव गांधी, अ, पहली बार कश्मीर आए, जब उसने वो बर्फ देखा, कहते यहाँ क्या छह महीने बंद ही रहता सब कुछ है, क्योंकि बर्फ इटली में भी गिरती है, बर्फ वेस्टर्न कंट्री में वहां कारोबार तो नहीं जम जाता है, कश्मीर में को ऐसा ही रखा गया था, इनको चीजों के साथ मतलब एक किस्म का एक यरगमाल बना के रखा था, उस जिसका वो फायदा उठाते थे।
जो, जो कश्मीरी, जो, जो कश्मीरी पंडित ने हमारे ग्रुप ने किया, हमने अपने इंटरलोक्यूटर्स बनाए हैं। जो जब 2010 से एम्प्लॉयमेंट की पैकेज बने, क्या हमने अपने इंटरलोक्यूटर मुस्लिम कम्युनिटी से नहीं बनाए? हमने मिलजुल के ये तय किया, आप इनको कॉन्फिडेंस में ले आइए, इनकी कॉन्फिडेंस बढ़ाइए कि कश्मीर जाएंगे, नहीं तो आप ती-, देखिए 10 साल 12 साल से एम्प्लॉय वहां पे रह रहा है, तो 12 साल तो इसने कंट्रीब्यूट किया, लेकिन 12 साल में इसको कंट्रीब्यूट करते करते जो गवर्नमेंट का रोल था वो नहीं हुआ। आज तक आपने इनको रहने की जगह नहीं बनाई।
तो कॉमन, कॉमन, कॉमन कंसेंसस कश्मीरी पंडितों का ये है कि ये जाना चाहते हैं कश्मीर घाटी में, लेकिन मेजॉरिटी कम्युनिटी को वहां पर कॉन्फिडेंस में लेना है।
तो ये सब चीजें।
मेजॉरिटी कम्युनिटी, क्योंकि रहना कश्मीरी पंडितों ने मेजॉरिटी कम्युनिटी के साथ है। 370 हट चुका है। जो पॉलिटिशियंस 370 की वजह से सेंटर को ब्लैकमेल करते थे वो एक्सपोज हो चुके हैं, लेकिन अब इनका भविष्य कश्मीरी पंडितों का, लगभग 4 लाख कश्मीरी पंडितों का भविष्य कुछ ऐसे मुद्दों पे आधारित है कि सेंटर गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर कुछ ऐसे डिसीजन ले ताकि इन्हें पॉलिटिकली एम्पावर किया जाए और इन्हें सेफ एंड सिक्योर फील करने का मौका दिया जाए कश्मीर में। ये क्योंकि अगर ये वापस अपने घरों में जाते हैं, वहां पर एक ऐसा एनवायरनमेंट बनाया जाए कि इन्हें फिर से अपने घर छोड़ के वापस ना भागना पड़े।